मिडल इस्ट की जंग अब और सदा तेज हो गई है इसराइल जो है वो अब गजा के बाद वेस बैंक को निशाना बना रहा है और वेस बैंक में जस तरह की कारवाई पीछे दो तिनों में हमने देखी है वैसे अब कहा जा रहा है कि अभी तक तो जो इसरेल के टांक थे वो सडकों पर वेस बैंक के दोड आए थे लेकिन अब हवाई हमले भी वहाँ पर तेज हो गई है चुन चुन कर इसराइल की तरफ से कहा जा रहा है कि जो कटर पंथिया यानि चरम पंथिया उनको ढूंडा ज रहा है इसी पर बात्षित करने के लिए मैंक मेरे साथ जुड़ गए हो इसके क्या परिणाम भी आगे देखने को मिल सकते हैं इस पर भी आज इस वीडियो में हम चचा करेंगे तो मैंक वेस्ट बैंक में लगातार कारवाई चारी है और सबसे बड़ी बात ये है कि गजा के अब निशाने पर वेस्ट बैंक है वहाँ के लोग है वहाँ के चरम पन्ति है और इसराइल कह रहा है कि इनको धूंडा जाएगा देखिए वेस्ट बैंक में पिछले 20 सालों का सबसे बड़ा हमला इसरेल ने किया है और जैसा कि आब बता रहे हैं वेस्ट बैंक की सड़को पर टैंक हैं इसरेल की फोर्सेस हैं यहां तक कि अब एर स्ट्राइक भी वेस्ट बैंक में शुरू हो गई है और ड्रोन से भी हमले हो रहे हैं अब बड़ा सवाल यह है निलू की अब यह पूरी लड़ाई जो है यह किस तरफ जा रही है देखिए इसरेल का कहना ऐसा है कि वेस्ट बैंक में जो फिलिस्तीन के लड़ाके हैं या जो चरम बनती संगठन हैं वो लगातार इसरेल को निशाना बना रहे हैं और यह भी कहा जा रहा है कि हमास के बहुत सारे जो लड़ाके हैं वो वेस्ट बैंक की तरफ भी मूफ कर गए हैं और वेस्ट बैंक से हमास औ कि अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा तेल अवीव में एक सुसाइड बॉंबिंग हुई एक सुसाइड हमला हुआ था जिसमें एक बताया जा रहा है कि एक शक्स ने वो एक्स्प्लोजव भरके ट्रक में ब्लास्ट कर लिया था यह जो घटना तेल अवी में जो फिलिस्तीनी संगठन हैं इनकी तरफ से एक बड़ी प्लानिंग हो रही थी जो लगातार पिछले कुछ महीनों से इस्रेल को निशाना बना रहे थे और कहा यह जा रहा था कि जो हमास के लड़ाके हैं या जो हिजबुल्ला है यह फिलिस्तीन के जो संगठन काम कर र में चैजिना रही किसी तरफ साजिश को नई हो रही इसको लेकर एक बड़ा ग्राउंड ओप्रेशन जो है वो इस्रेल ने छेड़ दिया है बिल्कुल लेकिन अगर वेस्बेंक की बात की जाए तो जो वहाँ के नागरिक है उनका कहना है कि इस्रेल जो है वो मतलब जान जान बूचकर इस तरह की करवाई कर रहा है और वहाँ पर वो हमास के लड़ाकों को नहीं ढूढ रहा है या फिर चरम पंथियों को नहीं ढूंड रहा है बलकि वहां के बच्चे और और अर्थों को निशाना बना रहा है ऐसा कहना है वहां के संगठन का खास दोर पर जो फिलिस्तिन इस्लामिक जहाद है उनका कहना है कि अगर इसी तरह से इस्रेल अपनी कारवाईत करता रहा तो फिर वो इसको लेकर सामने आएंगे और फिर कोई बड़ा युद्ध अपनी तरफ से ही वो छेड़ सकते हैं और ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो अकेले होंगे बलकि इस बार और जादा ताकत के साथ जो ये जो फिलिस्तिन इस्लामिक जहाद है वो आगर निकल कर आएका और इस इसे में अगर इसने कह दिया है कि अगर वो अपने हमले यानि कि इसरेल अपने हमले वहाँ पर नहीं रोकता है और लगातार लोगों की जाने वहाँ पर जाती हैं तो फिर इसका बदला लेंगे और ये बदला काफी बड़ा होगा मैं क्योंकि इसमें कह रहे हैं कि सीरिया क भी लड़ाके होंगे, एरान समर्थित लड़ाके भी होंगे और इसके अफगानिस्तान प्रॉक्सिस जो होंगे, तो ये बहुत बड़ी लड़ाई हो सकती है. ये जो हाल गाजा में हम देख रहे हैं पिछले दस महने से, अब ऐसा लगता है कि वोस्ट बैंक में कुछ इसी तरह से हालात होने जा रहा हैं, और याब बिल्कुल ॥ीक कहरे हैं कि जैसा हिजबुला कहरा है हमास कहरा है, या फिलिस्टین की लडाके कहरे हैं, साथ में अब exemple बीच में तालिबान की भी बात सुनने में आई थी तो देखिए ये पूरे संगठन जो है वो इसरेल के खिलाफ एक होते जा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि इस पूरे इलाके में जो है एक बड़ा जो एक डायरेक्ट वार की बात हो रही थी बहुत फिलाल नहीं हो रहा है इ ये पूरे शेत्र में अगले कुछ दिनों में जो हमने गाजा में देखा जिस तरह से गाजा में बताया जा रहा है कि पिछले दस मेनों में करीब 40,000 लोगों की मौत हुई है गाजा में और करीब 93,000 से जादा लोग गायल हुए है तो ऐसी ही कुछ स्थिती जो है वो वेस् स्थितीन के आम नागरेख है वो भी इसमें जो है वो इसके निशाने पर आ जा रहे है तो इसके बाद जो है जो हालात गजा में हमें देखने को मिले जो तस्वीरे गजा से देखने को मिलती है वैसी ही तस्वीर वेस्ट बैंक से भी अब सामने आनी शुरू हो गई है तो ये देखिए ये एक दूसरा बड़ा बड़ा फ्रंट है जिस पे जो है और देखी दूसरी तरफ ये है कि हिजबुला ने जो है वो भी एलान कर दिया है कि अगर वेस्ट बैंक में इस तरह से उपरेशन चलता रहा तो जो हमले लिबनन से हो रहे थे इसरेल पे वो और बढ़ खड़ा है और हमास के लड़ाके लगतार इसराइल के खिलाफ युद्ध चेड़े हुए हैं अब ऐसे में आप सोचिए कि कहा ये जा रहा है कि जो हिजबुला है और इराक के सबसे बड़े अर्बाइन मार्च कहा जा रहा है कि इरान भी अब थोड़ा वेट कर राएका अर आज शायद एरान समर्थित लड़ाके हैं वो भी इस लड़ाई में कूच जाएंगे यानि एरान के इंटरी कहा जा रहा है कि अर्बाइन मार्च के बाद हो जाएगी जो उसके लड़ाके हैं जो उसके समर्थित लड़ाके हैं तो यानि वेस बैंक में हमला इसराइल के लि ऐसा हुआ नहीं और अब ये जो पूरा संगर्ष जो है ये ऐसा लगता है कि प्रॉक्सी वर्सेज इसरेल का इसने रूप ले लिया है और जितने संगठनों के आपने नाम लिये ये एक प्रकार से सब एक जुठ है और सब मिल के बहुत जबरदस थमला कर रहे हैं और देखी इनके पास जितने संगठन है चाये वेजबूला हो भूती हो इनके पास जो है हथियारों के वी कुई कमी नहीं है और बहुत बड़ी संख्या में इनको hasply कि ए जा रहे हैं ये हथियार इरान की तिरफ से मिल रहे हैं कहीं कहीं तो नर्थ कोरिया का पिज़िक्र हो रहे है तो देखी इनके पास हत्यारों की कोई कमी नहीं है तो इस पूरे एरिया में चाहे हम गाजा की बात करें चाहे अब वेस्ट बैंक की बात करें ये पूरे दोनों ही इलाकों में संगर्श अब एक लंबा जो है वो किस्ता दिखाई दे रहा है और दूसरी तरफ जहां तक इरान का सवाल है तो ये अभी भी एक बड़े सोचने की बात है कि क्या इरान सीधा युदमें इन्वाल्व होगा या सिर्फ प्रॉक्सी की बदद करता रहा है लेकिन मैं कि यहां जानकार ये भी बता रहे हैं जाता था कि करीब पचास फाइटर जेट्स जो थे उसने एर स्ट्राइक करी तो बड़ा नुकसान हुआ हिजबुल्ला को और उसके बाद जो है जैसे जिस तरह से इसराइल का कहना था कि हिजबुल्ला ने जो है वो उसके 10 शहरों पे हमला करने का प्लान बनाया था 6000 रॉकेट से हमले होने वाले थे उसके बाद 325 रॉकेट से हमला हो भी गया तो ये एक फ़स्ट फेस था इसके बाद ये जो वेस्ट बैंक की लड़ाई जो है ये अब इस पूरे शेतर में ये प्रॉक्सी वर्सेज इसरेल है इसका ये सेकंड फेस हम इसको कह सकते है और ये इसने जो इस पूरे इलाके को जो है इस वार को एक नया रूप दे दिया है ये अब इसको एक नया रूप दे दिया है इसरेल ने अब देखते हैं कि आने वाले कुछ दिनों में हो सकता है कि हिजबुला की तरफ से कोई बड़ा पलटवार हो या हो सकता है कि हमास जो है वो अपनी तरफ से जो है इसरेल के उपर रॉकेट्स या ड्रोन से हमले हो और खबर ये भी आ रही है कि यूएन ने कहा है कि ये बड़ा गया है वो सारी चीजे है तो अब यूएन ने भी कह दिया है कि भाई जो वेस्ट बंके में कारवाई आप कर रहे हैं वो बिलकुल ठीक नहीं है और इसे बंद करिया देखिए इसमें ये तो है कि गाजा में जो तस्वीरे सामने आ रही है और वेस्ट बैंक से तस् आ रहे है कि इस सवाल का एक और जवाब की भई इस समय वेस्ट बैंक पर कारवाई क्यों हमने एक वज़ा तो आपको बताई दूसरी जो एक बड़ी वज़ा जो है जो कुछ एक्सपर्ट कह रहे हैं कि देखिए जिस तरह से गाजा के साथ इसरेल के साथ इसरेल के साथ हमा का जो यह चाहता है कि इसरेल इस पूरे वार में अब एक कदम आगे चले और बजाए इसके की हमास या हमले हो रहे हैं उनको डिफेंड करे या उनके हमलों के बाद अटैक करे उससे बहतर है कि एक एग्रिसिव स्ट्रेजी अपनाई जाए और सामने वाले जो दुश्मनों की जमीने उस पर कबजा किया जाए और यहां से दुश्मनों को हटा लिया जाए तो इस स्ट्रेजी के तहत ऐसे कुछ एक्सपर्स का कहना है कि इसरेल ने जो वेस्ट बैंक पर हमला किया है यह उसका एक बड़ा हिस्सा है तो अब इसका परिणाम क्या होता है यह आने वाल इसराइल को खिरा भी जाता है हर एक प्लेटफॉर्म पर जानकार भी बताते हैं कि वो अपनी मनमानी करता है हलाकि इसरेल की यही बार-बार कहता है कि हम अपने लोगों को बचाने का काम कर रहे हैं ऐसे में अगर यहां पर कैजुल्टी होती है क्योंकि देखे हमले तो अधर से अगर हमला होता है तो फिर गजा फिर लेबनाओन या फिर वेस्ट बैंक में भी इस तरह के नुकसार देखने को मिल सकते हैं खास तो पर कुछ घंटे कुछ दिन में बिल्कुल आप जो ठीक करें आंदेशा बिल्कुल यह जताया जा रहा है कि अगले एक दो दिनों में ही हमने पिछली बार भी यह बात कही थी कि बड़ा हमला हो सकता और देखिए वही हुआ अगले दिन ही बलकी रात को ही बड़ी स्ट्राइक होई और अब फिर से एक बार यह कहा जा रहा है कि वेस्ट बैंक में जो कुछ हो रहा है इसका बड़ा बदला लेने के लिए हमास की तरफ से हिजबुला की तरफ से या शायद हुती की तरफ से भी आगले एक दो दिन के अंदर देखे इसरेल के उपर कुछ बड़ा अटाक जो है वो देखने को मिल सकता है बिलकुल तो बड़ा अटाक देखने को मिल सकता है गजा के बाद वेस्ट बैंक में जिस तरह की कारवाई हो रही है वहाँ पर हबास के लड़ाकों को निशाना बनाया जा रहा है इसरेल यानि शुरू हो गई है तो किस तरह से ये मामला और आगे बढ़ेगा, किस तरह से बार और पलटवार होगा, इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी, आपको ये वीडियो कैसा लगा, कमंट करके ज़रूर बताए.